जैश्री गनिशाइनमा दोस्तों, स्वागत है आप सभी का दुनिया की नंबर वन जोतिश्योट यूग चैनल स्टोसेईश टीवी पर मैं निहाराजपूत हर दिन की तरह आप सभी के लिए लेकर आई हूँ द्यानिक राशीफल आज इस वीडियो में बात करेंगे कि दिन कैसा बीटेगा सभी 12 राशी के जातकों के लिए ये मैं आपको विस्तार से बताऊंगी दिन को अच्छा बनाने के लिए कौन-कौन सी चीज़े जैसे शुब अंग क्या होगा, शुब रंग क्या होगा, क्या उपाई करना है आपको ये सारी चीज़े मैं आपको विस्तार से वीडियो में देने वाली हूँ अधिकांश लोग जो है कोरोना की चपेट में आ जा रहे हैं बहुत लोगों को जान से अपने हाथ धोना पड़ रहा है यह तमाम खबरे जो हैं हमारी दिमाग पे असर कर रहे हैं बहुत सारे लोगों की मानसिक स्थिती बिगड़ रहे हैं इस वज़े से तो मैं आप सभी से निवेधन करूंगी कि अपने आपको जितना जादा हो सके खुश रखने की कोशिश कीजिए और सांथी जितना बचाओ कर सकते हैं आप बचाओ कीजिए इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए जो जो चीज़ें कर सकते हैं कीजिए इसके अलावा अगर घर से बाहर निकल कराती हूं ताकि मैं आपके दिन को अच्छा बना सकों आपके दिन की 不是 अपकी सेहत्की बाद हो हर चीज के बारे में आपसे खुल कर mm एंट बहुत सारी लोग अपने कॉमेंस में अग搞 कि आज मुझे इस चीज के बैल में प्रॉब्लम है तो आपकी समस्याओं को मैं इस वीडियो में शामिल नहीं कर पाती इसके लिए पहले तो माफी चाहूंगी और दूसरी बात कि आपके लिए समधान है हमारे पास और वो समधान है इस टोसीज वारता जिसका अपनी भाषा में वो किसी और जैसे शेत्र से बिलॉंग करते हैं तो अपनी भाषा में सवाल को लिखते हैं तो मैं माफी चाहूंगी कि हर भाषा में या हर किसी की सवालों को अगर मैं यहां शामिल करूंगी तो यह राशिफल का वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और आपकी समस्या की जड़ को जानने के लिए मुझे आपकी कुछ पर्सनल डिटेल्स जानने पड़ते हैं तो इसलिए यहां पे वो संभाव नहीं हो पाता आप चाहें तो आप हमसे वारता पर जुड सकते हैं बात कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है महा क्लिक कीजिए और जुड कर हमसे बात कीजिए चले शुरुआत करते हैं पंचान किसान तो तारीख है पांच दिन है बुद्धवार माहेवाई शाक पक्ष है कृष्ण तिथी की बात करें तो है नव मी नक्षत्र है घनिष्ठा चंद्रदेव आज रहेंगे कुंभ रा राशियों में चंद्रबल देखने को मेलेगा सुरियोदे प्राथा पांच बचकर 37 मिनट पर तो सुरियास्त वहीं पर शाम को 6 बचकर इन्थावन मिनट पर यह हो गई पूरी पंचांग की जानकारी अगर आपको और भी कुछ जानना है पंचांग से रिलेटेड या इस राशिफल में आपको लगता है कि कुछ और चीज़े एड़न होनी चाहिए तो आप जरूर हमें कॉमें बॉक्स में वह लिखकर बताईए ताकि हम अपने आने वाले वीडियो में आपकी द्वारा सुझाए गए चीजों को शामिल कर सकें यह राशिफल आपकी चंद्र रा सीहत पर खराब असर डाल सकते हैं अच्छी सिहत का मजा लेले से भी आपको वंचत कर सकते हैं तो घबराना नहीं है यह लाजमी है कि जो बाहर सिचुवेशन उससे डरना भी आपके लिए जो है आप डर रहें घबरा रहें लेकिन डर नहीं आज आप पे डर अगर हावी हो तब आप पैसा बना सकते हैं, यानि आगर आप तुक्के में कहीं पैसा लगाते हैं, तो नुकसान होने की चांसे हैं, फैमिली की बात करें, फैमिली लाइफ की, तो आज बढ़िया दिन है, आप सभी के ध्यान को अपनी तरफ खीचेंगे, और आज के दिन ऐसा होगा कि आप हर तरफ प्यार ही प्यार फैल आएंगे, आप जो है, आपकी बोली में प्यार होगा, आपकी प्रेमी के साथ आपका इकविशन अच्छा चालेगा, वहीं जो हमारे जॉब करने वाले लोग हैं, या जो वेवसाई हैं, आज अनुभवी लोगों से जोड़कर जानने की कोश जो चात्रे हैं, आज आपको खुद के लिए काफी समय मिलेगा, इस समय का उप्योग आप अपने शौकों को पूरा करने के लिए कर सकते हैं, आपको किताब पढ़ सकते हैं, आपने पसंदिदा, म्यूजिक सोन सकते हैं, वो कारी कीजिए, जो आपको पसंद है, क्योंकि य शोडा वस्था के दिनों की याद दिला देंगे, कहने का मतलब यह है, कि जीवन साथी, यानि जो शादी शोडा लोग है, आज जीवन साथी के साथ अच्छा समय बिताएंगे, और अच्छा दिन बीतेगा आपका, जो हमारी गुरहनिया है, यानि हाउस वाइफ है, आज घ चार स्टार, आगे बढ़िए उससे पहले बहुत सारे हमारे दर्शक ये भी कॉमेंट करते हैं, कि मैं भागिस्टार देने में कंजूसी करती हूं, तो ऐसा बिलकुल नहीं है, कि भागिस्टार देने में कंजूसी करती हूं, मैं ग्रहन एक्षट्रो के आधार पर आज के दिन आपके लिए कितना उपयोगी रहेगा, आपके लिए दिन कितना भागिशाली रहेगा, उस आधार पर मैं आपको यह भागिस्तार देती हूँ, अगर आपको लगता है कि मैं कंजूसी कर रहे हूँ, तो मैं जरूर अपना हाथ खोलने की कोशिश करूँगी, और थोड़ मौज मस्ती और मन पसंद काम करने का दिन है, आज के दिन आप घूमने फिरने और पैसे खर्च करने के मूड में भी होंगे, लेकिन अगर आपने ऐसा किया तो बाद में पच्चतान आपको पढ़ सकता है, क्योंकि आपको पता है कि बाहर का सिचोईशन कैसा है, बाहर निक पता है, उनकी सेहत का भी सवाल है, तो आपको बच कर रहना है, फैमली की बात करते हैं, तो आपके माता-पिता की सेहत, चिंता और घबराहट का आज कारण बन सकते हो सकता है, माता-पिता में से कोई बिमार पढ़ जाए और इसके बिज़से आप बहुत घबरा सकते हैं, तो घबराये मत समझदारी से आप अपने कदम उठाइए, सेहत अगर उनकी खराब हो रही है, तो उनके लिए क्या उचत है, जल्दी से जल्दी उस पर आक्शन गीजिए, लव लाइफ की बात करें, तो आज उसके लिए दिन बहतरीन है, प्यार का मज़ा चकते रहें, क्यों आपके लिए बहुत ही जादा महत्यपोर्न होता है, और प्यार ही लोगों को प्यार करने की वज़़देता है, तो आप वैसे ही लोगों को दूसरों को भी अपना प्यार बाढ़ते हैं, तो आज के दिन ये बहुत अच्छा दिन रहेगा लव लाइफ की नजरिये से, अब बात करते हैं, जो जॉब करते हैं, अपने चारो और वाले गतविधियों का ध्यान रखें कि आफके कांश्राय आज को दूसरा ले कर जा सकता है, यह जरूर देखे कि जो काम आपक करते हैं, जो मेहनत आप करते हैं, उसका ख्रडिट कोई और लेकर ना जाए, इस चीज पर कि आप खुद में खोई रहते हैं, घरवालों को परियाप की समय नहीं देते, आज कि दिन जो है, आप उनकी बातों को सुनकर, उनको समय देने के बारे में सोचेंगे, लेकिन फिर से आप वो काम नहीं कर पाएंगे, यानि घरवालों के साथ आपका जुरे रिलेशन है, वो उतना मजबूत नहीं हो पाएगा और आज इस चीज की जो है शिकायत घरवाले आपसे करेंगे। हमारी गुरहनेया जो है उनकी बात करने तो आज घर में काम के धिकता रहेगी आपके उपर और ये ठकान के वज़े बन सकती है तो बीच-बीच में आराम भी जरूर करें। शुभांक तीन है, शुभरंग है, केसरिया और तीला और रुपाई के तौर पर आज के दिन गाई को हराचारा खिलाएं या किसी गौशाला में आप हराचारा गर्दान में देते हैं जरूरी नहीं आपको गौशाला तक जाने के जरूरत है आज कर हर चीज ऑनलाइन हो किसी जानवर की मनुद करनी है, उनको जो है दान करना है वहाँ पर तो जरूर कीजिससे ववाहिक जीवन अच्छा रहेगा, भागिस्टार के तौर पर मैं आपको दूँगी पांच में से चार स्टार, अब बारी है मिथोन राश्री के जातकों की, आपकी उमीद एक महग स से भरे हुए खुबसूरत फूल की तरखे लेगी, आज के दिन आपको यह एहसास होगा कि आपकी सेहत अगर अच्छी रहती है, तो आप हर काम को अच्छी तरीके से कर पाते हैं, और यह बात का एहसास होगा कि फिजिकल हेल्थ कितना इंपोर्टेंट है, यह नीड आपको समझ में आएगी, पैसो की बात करें, तो आप पैसो की हैमेट को जानते हैं, तो आज के दिन आप जो धन बचाएंगे, यह आपके आगे बहुत काम आ सकता है, और किसी बड़ी मुश्कल से भी आप निकल सकते हैं, यह आज आप पैसे सेव करेंगे, और यह आने वाले भव आपको कोई पसंद आ जाए, आपको उनसे प्यार हो जाए, वहीं जो अल्रेडी किसी के प्यार में है, यह जीवन साथ ही आपको अपने कोई, जो बाते उसने बहुत दिलों से शेर नहीं की तो वो बाते आपसे शेर करेगा, और वो जान के आपको थोड़ा अचंभा भी हो सकता है और काम जो है आपका टाइम जो है वो उस काम में खराब हो सकता है, तो यह देखना है आपको कि किस चीज कीज जरूरत अभी जादा है, अगर पढ़हई पर आपको Fed Mi से करना है तो वहां कीज़ेग्गर कोई काम ऐसा है जिसमें आपकी जरूरत है, तो वहां पर आ ही आएगी लेकिन जो हमारी गुरहनिया है जो है राशी की आज घर में किसी से मतभेद हो सकता है आपका शुब अंक एक है शुब रंग है नारंगी और सुनहरा उर्पाई के तौर पर आज के दिन सफेद चंदन का तलक मस्तक पर करें से प्रेम संबंध में व्रुधी होगी भागिस्तार के तौर पर मैं आपको दूँगी पांच में से चाल स्टार चले आगे बढ़ते हैं अब बात करेंगे कर्कडाशी के जातकों की आउट्डूर खेल आपको आकर शुद करेंगी कहने का मतलब यह है जितना जादा आप एक्टिव रहेंगे आज के दिन आपका स पैसा जो खर्च होगा उसके बाद भी आपको कमी नहीं होगी फैमली में आप बात करें तो आपका मजाक्या सुभाव जो है आपकी प्रियतामी लोगों की दिलों में जगय बनाने में आज काफी मददगार रहेगा और लोग आपको काफी पसंद करेंगे घर के लोग आप इनकी में एनकी जगयर क्या है आपके दिल में पमसेत करते हैं तो आज आप उतरिक्त जमदारी अपने कंदों अपके लिए आपके लिए जो है मेवरधी हो सकती है तो आज के दिन इस चीज के लिए शुब है मेहनत जरूर कीजिए अब बात करते हैं हमारे छात्रों की तो अगर आज घर वालों के साथ या किसी के साथ विवाद हो जाए तो तलक्ट पड़ी करने से बच्चिये गया नहीं तो ये आपके लिए नु पाई के तौर पर आज केले के पेड़ की पूजा करें सेवा करें अच्छा रहेगा आपके लिए आर्थिकुन्नती होगी भागिस्तार के तौर पर मैं आपको दूँगी पांच में से साथ ही पूरी स्टार चले आगे बढ़ते हैं बात करेंगे सिंह राशी के जात्कों के सबसे पहले बात करते हैं सिंह राशी के जात्कों के सेहत के बारे में तो आज आपको ऐसी गत्य वीदियों में शामिल होना है जो रोमान्चक हो और आपको सुकून दें क्योंकि आज ऐसी संभावना है कि आपकी मानसिक स्थिती पहले की तरह सामान्य नहीं रहे आप थोड आएगा आपके पास दिनस के लिए शुब है फैमिली लाइफ की बात करें तो अगर आप अपनी घरेलू जिमदारियों को अंदेखा करेंगे तो कुछ ऐसे लोग नाराज हो सकते हैं जो आपके सांथ रहते हैं तो अपनों की कीमत क्या है यह हमें मुश्कियों समय में पता अब जहाएं छलती है तो अभी जो समय चल रहा है उसमें अपने लों में जरूरतों को अंदेखा मद कीजे अपनी घरेली निवे दन करूंगी प्यार की बात करें लव लाइफ की बात करें लवर्स की बात करें तो आप मैसूस करेंगे कि ले बहुत नहीं है और आपका love partner आपको बहुत प्यार करता है आज वो feel होगा आपको जो आपके शिकायते थी वो शायद आज आपके अपने प्रेमी से गायब हो जाएं आज आपको feel होगा कि वो हर एक चोटी चोटी चीज़ों का आपके धियान रखता है आपको समझता है जो लोग job करते हैं औ आपको अपने भागिदार को अपनी योजनाओं से जुड़े रहने के लिए मनानी में दिक्कत होगी आज हो सकता है कि आपका जो पार्टनर है वो समझ नहीं पाएगा कि आप क्या कारिय करना चाहते हैं या आप जो काम करते हैं उसमें अगर उनकी इन्वॉल्मेंट चाहते ह वो आपको जुड़ने में आपके साथ जो है अनाकानी करेगा तो अपनी बातों को अच्छे तरीके से अगर उनके सामने पेश करते हैं आप तो शायद वो मान जाएं तो इसलिए आज ऐसी संभावना है कि वो आपको उनका सपोर्ट नहीं मिलेगा आज के दिन जान पहचा नजर आएंगे क्योंकि फिजाओं में प्यार का खुमार चड़ रहा है आज आपका जीवन साथ ही आपके लिए कुछ खास करने वाला है तो तैयार हो जाई वहीं जो हमारी ग्रेहनिया है आज के दिन सेहत आपके बिगड़ सकती है अपनी सेहत का ध्यान दिजेगा शुब रात के समय आप थंडी हवा में खड़े हो जाए या बाहर खड़े हो जाए इससे आपको क्या को जब नीचर से कनेक्ट करेंगे तो यह आपको हील करने का काम करेगा और इससे नौकरी और बिजनस में भी आपको फायदा मिलेगा क्योंकि आपका मस्तिष्क जो है वो दुर इसलिए आपको जरूरत है कि आप एक अच्छा बजट प्लान बना कर चलें क्योंकि आज फैसो का खर्च जो है वो ज्यादा होने वाला है अगर आप बजट प्लान बना कर चलेंगे तो बहुत सारी परिशानियां आपकी दूर हो सकती है फैमली लाइफ की बात करें तो कर लगता है आपकी द्वारा की गए भूल है तो आप माफी मांगे उनसे और आगे उनका खयाल रखें प्रेमियों की बात करते हैं आपकी शौरत बढ़ेगे और आप आसानी से दूसरे लिंक के लोगों को अपनी तरफ आकर शुक्त करेंगे आज आपके औरा में वह कुछ लोगों को तो आपको कुछ रिस्पोन्सिबिलिटी वाला काम मिलेगा अब बात करते हैं ग्रेहनियों की तो आज घर में कुछ पूचा पार्ट कर्मकान का यूजन घर में हो सकता है जिसे काम के रिखता आप में रहेगी लेकिन पॉज़िविटी रहेगा घर में माह कर दें अपनी बातों से तो इस बात का ध्यान रखेगा शुब अंक है एक शुबरंग है नारंगी और सुनहरा उरुपाई के तौर पर आज के दिन क्या करना है आपको आज के दिन आपको गणेश्ची की फूजा करनी है भागिस्तार के तौर पर मैं आपको दूँगी पा आपको मैं बता दूँ कि अभी आप सुन रहे होंगे सभी लोग कहते हैं इम्म्यूनिटी को बूस्ट कीजे अगर आप सही तरीके से खान पान रखते हैं तो आप आधी लडाई यहीं जीच जाते हैं तो अपने खान पान में अच्छा जो है अच्छा खाना ले जो प्रदगी के सबक को जानने और सीखने की कोशिश की जाए आज के दिन फैमिली में टेंशन होगी आपकी कॉंसेंट्रेशन आप नहीं कर पाओगे अपने काम पर बहुत परिशान रहोगे यह से संभावना है तो इस बुरे दौर से बुरे समय से कुछ अच्छी सीख लीज प्रेम जीवन की बात करें तो आज को ऐसा इंसान आप से बात करेगा जो आखको बेहद पसंद आएगा और वह ऐसी बात करेगा जो आप सोचते हैं जैसे आप SHE जो लोग जॉब करते हैं बिजनस करते हुए उनकी बात कर लें तो आज तरक्की के लिए नई श्रमतायें विक्सत करना और नई तकनीके सीखना महत्वपूर्ण हो रहेगा कहते हैं हम हर दिन कुछ ना कुछ नया सीखते हैं जितना घ्यान है हमारे पास हमेशा कम पड़ जाता है हमेशा अगर आगे बढ़ना चाहेंगे चाहे हो career हो चाहे हो business हो आपको नहीं नहीं जानकारियां हासल करते रहने चाहें ताकि वो आपको आगे बढ़ने में मंद कर सके तो आज के दिन जो है ये श्रमताय विक्सत करना आपके लिए बेहत जरूरी होगा तकनीके सीखना आज कम बात करें उतना आपके लिए अच्छा है हमारे मैरेड लोगों की बात करें तो आज दिन बहुत शुब रहने वाला है पती पतनी की तरफ से वो प्रेम मिलेगा आपको जो हमेशा से आप चाहते थे लेकिन ग्रहिनियों के लिए दिन शुब नहीं है सेहत भी उत सकती ह हेल्थ पर दियान रखेगा बैक रिलेटेड प्रॉब्लम हड़ी उस रिलेटेड प्रॉब्लम आज आपको हो सकती है शुब अंक है तीन शुब रंगे की सर्या और पीला उर्पाई के तौर पर आज की दिल हरे रंग की कांच की बोटल में पानी भरकर दूप में रखें उ जल से स्नान करें इससे स्वास्त लाब होगा भागिस्तार के तौर पर मैं आपको दूगी पांच में से साढ़ ही इंस्टार अब बारी है व्रिश्चिक राशी के जातकों की नर्वस ब्रिकडाउं आपकी सोचने की ताकत और शरीर के प्रतिरक्षा तंत्र को कमजोर बना स सकता है साकरात्मक सोच के जरी इस समस्या से निजात पा सकते हैं तो मैंने आपको प्रॉब्लम और सॉलीशन दोनों बता दिया कि आज हो सकता है इम्म्यूनिटी सिस्टम कमजोर हो आपका शरीर वीक पड़ जाए लेकिन अगर आप पॉजिटिव सोचेंगे तो आपकी प्रभावशाली लोगों से बातचीत करें जिनसे आपकी लंबे समय से बातचीत बंदती नहीं हो रही थी लव लाइफ की बात करते हैं तो प्यार के मामले में आज आप गलत समझे जा सकते हैं तो इसलिए कोई भी शब्द या कोई भी आक्शन है समत कीजिए जिससे आपक की जो करियर में हैं या बिजनस करते हैं तो आज तनख्वा में बढ़ोतरी आपको उच्साह से बर सकती है या कोई ऐसी पदोनती आचीवमेंट आपके साथ होगी जो आपको काफी एकसाइटिड कर देगी जो हमारे छात्रे हैं अपनी सभी निराशाओं और परिशानियों है बहुत सारे चीज़ों में चो लगेगा कि सारी चीज़े प्रायर्टी पर हैं लेकिन आपको यह चुनना है कि उन में से सबसे खास कौन सा है मैरेट लोगों की बात करें तो जीवन साथी की छोटी-छोटी बातों को नजर अंदाज करेंगे तो उन्हें आज बुरा लग सकता है और ऐसी संभावना है कि आज अपन को थोड़ा इग्नोर भी करने वाले हैं तो ऐसा मत कीज़ेगा नहीं तो व्यवाहिक जीवन में जो बैलेंस है वो बिगड़ सकता है शुब अंक है पांच शुब रंग है हरा और फिरोजी और रुपाई के तौर पर आज के दिन घर के बड़ो का शिरवाद सुबस सुबह ले ले ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा सीहत के लिए बहुत अच्छा रहेगा भागे स्टार के तौर पर मैं आपको दूँगी पांच में से तीम स्टार चलिए आगे बढ़ते हैं अब बात करेंगे धनू डाशी के ज जरूर बिताएं पैसो की बात करें तो आज करीबियों या किसी खास की मदद से अच्छा-कासा धनलाव होने की संभावना है जो पैसे आएंगे आपकी कई परेशानियों को दूर कर सकता है फैमिली लाइफ की बात करें तो आज घर की छोटों जो हैं जो आपसे भाई बहन हों या आपके बच्चे हैं उनसे जुड़े मामलों में उनकी मदद करना भी हदावश्यक है क्योंकि आप समझ नहीं पारें लिकिन वो कहीं ऐसी जगो पर फसे हुएं जहां उनको मदद की जरूरत है तो आप यह समझें उनसे बातचीत करें उनकी मदद भी जरूर करें आज के दिन आपको नेचर से कनेक्ट करना चाहिए जो हमारे इस राश्यक के छात्र हैं आज अगर आप नेचर से कनेक्ट करते हैं तो आपको बहुत पॉजिटिव को रियाक्शन मेलेगा जो भी प्रॉब्लम में फसे हैं उससे आप इसली निकल जाएंगे जो लोग घर से बाहर रहते हैं जो अपने सारे काम पूरी करके शाम के समय एकांत में समय बताना उनको अच्छा लगेगा आज के दिन थोड़ा आप पे एकांत वास रहने का आपका मन करेगा आपके मन प पता तो होगी कि जूट बोल रहा हैं और इससे आपको काफी दुख भी पहुंचेगा तो एक्चुल रीजन जानने की कोशिश करें ना कि उस पर रियाक्ट तुरंत कर दें हमारी जो ग्रेहिनिया हैं आज के दिन आपको हो सकता है आपके घर के माता पिता या आपके सास सस जो भी बड़े हैं आपके घर के उन में से किसी की सिहत बिगड़ सकती है उनका ध्यान रखिएगा शुबंक दो है शुबरंग है सिलवर और सफीद रुपाई के तौर पर आज के दिन मचलियों को दाना डालें इससे फैमिली में खुशी बढ़ेगी भागिस्तार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साड़ ही इस्टार अब बारी हैं मक्य राशी के जातकों के आपके च्छाओं और महत्वकान श्राओं पर डर का साया पड़ सकता है इसका सामनेया करने के लिए आपको उप्योक्त सला की जरूरत है तो जरूर जो है आप किसी बड़े से किसी अनुभवी से इसला लें पैसो की बात करें तो आपका धन आपके काम तभी आता है जब आप फिजूल खर्ची करने से खुद को रोकते हैं तो अचि यह बात आपको अच्छी तरीके से समझ में आने वाले है कि पैसो के इमपोटेंस क्या है और फिजूल खर्ची कर करने से पहले किसी बड़े की राह ज़रूर ले लें लगे au महबबत से दिन बीतेगा आपका वही जो बड़े उद्योग पती हैं इस राशी के उनके साथ साज़िदारी का वेवसाय फाइदेमंद रहेगा तो कोशुश करें अपने कॉंटेक्ट्स के थू बड़े-बड़े उद्योग पतियों से जुड़ने की आप बात करते हैं हमारे चात्रों की तो आज हो सकता है कि आपके अतीत से जुड़ा कोई शक्स आपसे संपर्क करेगा उद्यों को यादगार बना देगा मैरेड लोग जो है आज आपको महसूस होगा कि जीवन साथे की जिंदगी में आपकी कितनी एहमियत है वही हमारी जो गुरेहनिया है हाउस वाइफ है आज किचन में बहुत ज़्यादा समय आपका बीटने वाला है आप ठकान महसूस करेंगी दिन के उत्रार्द में इस आज खुद को ज्यादा आशावादी बनने के लिए प्रेरित करें इससे ना सर्फ आपका आत्मश्वास बढ़ेगा और व्यवहारला चीला होगा बलकि डर इर्श्या और नफृत जैसे नाकरात्मक मनुभाव में भी कमी आएगी कहते हैं हमारी जो यह नेगेटिव सकते हैं तो इसके द्वारा भी आप अपने नाकरात्मक मनुभाव में कमी आपको लाने के जरूरत है अब बात करते हैं पैसो की तो आज अपने भाई बहन की मदद से या घर के बड़ों की मदद से आज आपको धनलाब होने की संभावना है फैमली लाइफ में काफी के कारण आप ऐसा कर पाने में जो है वह सफल नहीं हो पाएंगे मैरेड लोगों की बात करें तो जीवन साथी के साथ आप बहुत खर्चाज कर सकते हैं बावजूद इसके आप इस वक्त का पूरा लुद उठाएंगे हमारे चात्रों की बात करें तो आज थोड़ा सावान आप उसकारी को पूरा नहीं कर पाएंगी शुवंख है नौ शुबरंग है लाल और मैरून रुपाई के तौर पर चलते पानी में तांबे का सिक्का बहाएं इससे लव लाइफ बहतर रहेगी भागिस्तार के तौर पर मैं आपको दूँगी पांच में से साढ़ ही तीन स् पैसो की बात करें तो निवेश करना फाइदमंद रहेगा दिर्गहावदे मुनाफिय के नजगे से तो आप स्टॉक में म्यूचल फ़न में पूरे अनलेस के बाद मेश कर सकते हैं कहीं बिए अगर इंवस्टमेंट करना चाहते हैं तो एक बार पूरा आप ओवरॉल चकर दीजिए उसके बाद आप निवेश कर सकते हैं कि इसके लिए दिन शुब है अब बात करते हैं फैमिली लाइफ की तो आज खास लोगों से आपका परिचर होगा जो आगे चलकर आपके लिए फाइदमंद रहेगा याज आप कुछ ऐसे लोगों से जोड़ सकते हैं जो आज के दिन अपने लव पार्टनर की भावनाओं को समझी उनकी फीलिंग्स को समझने की कोशिश करें कि वो क्या चाहते हैं जो लोग जॉब करते हैं आप बिजनस करते हैं आज आप हर तरफ से तारीफ पाएंगे यानि आज के दिन आपका काम बहुत अच्छा रहेगा औ आज आपको कोशिश करने हैं कि आप थोड़ा वक्त अपने घर के बड़ों के साथ जरूर बिताएं मैरेड लोगों की बात करें तो आपका वैवाहिक जीवन बहुत खुबसूरत रहेगा कोई दिक्कत नहीं आएगी वहीं हमारी जो ग्रहनिया है यानि हाउस वाइफ है आ आगस्तार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साढ़ है तीन स्टार तो दोस्तों ये तो हो गई आपके आज के दिन की बाद कैसा दिन बीतेगा क्या कुछ होगा आपके साथ खास तमाम जानकारिया मैंने आपको दी हैं आपको जैसे मैंने वीडियो के कोई स्वास्त को लेकर कोई अपने करियर को लेकर बहुत परिशान है तो आज के दिन मैं आपको कुछ उपाय बता देती हूं जो सिंपल सिंपल उपाय होंगी जो आप कर सकते हैं और आप इसको करके अपने दिन को अच्छा बना सकते हैं जो मैंने आपको आपकी राशी के ल बुद्धवार के दिन गणेश जी को दुर्वा और सिंदू जरूर अर्पित करें ऐसा करने से जितने भी परिशानिया हैं वो दूर हो जाएंगी समस्याओं का समाधान आपको मिलेगा इसके अलावा गणेश मंदिर में साथ बुद्धवार तक गुड का भोग चढ़ाएं और गणेश उद्धराक्ष धार्ण करें यह एक उपाई है बाकी जिन लोगों को यह संभर नहीं लग रहा है मैं और आगे आपको सिंपल सिंपल रेमेडीज बता दे रही हूं यह कोई राशी के लिए नहीं है हर कोई कर सकता है कोई इसमें दिक्कत नहीं है बुद्धवा सांथी एक और उपाई है जो कि बहुत सारी लोगों ने सुना भी होगा कि आज के दिन बुद्धवार के दिन किन्नरों को कुछ पैसे दान दे फिर उनसे कुछ पैसे आश्रवाद के रूप में ले और उन पैसों को घर के पूजा स्थान पर रखकर धूप बत्ति होना है तो पहले सौफ थोड़ा सा खाले ऐसा करने से काम बन जाएगा और सांथीज अपने साथ एक हरा रुमाल भी जरूर रखे हरा रंग बुद्धवार के दिन शुब होता है और एक मंत्र है जो आपको बुद्धवार के दिन जरूर जो है जाप करना चाहिए ओम ब्रा खरीद कर भी ना लाए ध्यान रखेगा यह चीज़े आपको खरीदनी भी नहीं नखाना है ना बनाना है घर में इसके अलावा सबसे आखरी उपाय आप में आपको बता देती हैं कि बुद्धवार को हरा मूंग धनिया पालक सरसो का साग हरी मर्च पपीता और अमरूद का च्पपा अच्छा माना गय है तो आप यह दान कर सकते हैं जो हिसमें से संभा हो तो बहुत सारी उपाय porch करके आप अपनी परेशानियों को रुके और बात करना चाते है तो आप हमसे उझवारता पर hardships ने मिस राएगा वहां आप जूड कर हमसे बात करके यहां जूड़कर आप हमसे बात कर सकते हैं बाकि बहुत सारे लोग जो कॉमेंट कर रहे हैं मैं अपनी कृतग्यता व्यक्त करने के लिए आप सभी का नाम लेना चाहोगे यह मैं हर दिन अब वीडियो में करूँगी कि मैं अपनी कुछ दर्शकों का नाम जरूर अपनी क्या हुए कॉमेंट बॉक्स में जिनका तुनाम है उनका जोड़ी से नाम ले देती हूं शिव कुमार ट जी लिखते हैं राधै राधै जी धन्य द्थशिपुंक स्था द्रट जी निभी सिदार जी सुद्ध्वध जी मिडी नरेश पर टेल लिखते हैं लक्षमी चौहानजी है वह भी उन्होंने भी की कमेंट किया है जै प्रकाश जी ने कॉमेंट किया है राजंदर सिंग जी ने कमेंट किया है लोमाश साहु जी ने कॉमेंट किया हुआ है, बहुत सारे लोग सेहत के बारे में पूछ रहा है, तो मैं आपको बता दू कि पहले से आप सभी की दुआओं के वज़े से काफी बहतर है, मैं जोल्दी ही आप से वीडियो के दुआरा जोड़ूंगी, लेकिन अभी बाहर की स्थिती भ पूरी तरह अच्छी नहीं हो जाती, दीपक जी भी लिखते हैं, जै प्रकाश जी ने कॉमेंट किया है, पंकज यादव जी ने कॉमेंट किया है, और बहुत सारे लोगों ने मेरे सिहत के बारे में पूछा तो शुक्रिया है आप सभी का, आप ऐसे ही देखते रहे हैं सु कुछ खास जानकारियां देते रहूं, बाकि जो भी जिनका जर्म दिन आता है, अनिवर्स्री है, कोई खास देन है, उनको इस दिन की धेर सारी शुभ काम नाए, मैं आप से कल मिलूँगी, हर शाम की तरह पांच बजी ये राशी पल आएगा आपके लिए, तो इससे